जय हिंद दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर और स्पोर्ट्स की वैकेंसी जिनकी उम्र 21 साल से ऊपर हो चुकी है, सिविलियन वैकेंसी जिसको हम बोलते हैं, तो वो आज हम आपके सामने लेके आए हैं। जिनकी उम्र जो है 21 साल से ऊपर हो गई है उनके लिए वैकेंसी है, तो बिल्कुल ध्यान से देखना। बहुत शॉर्ट में बताऊंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा। सबसे पढ़िए, पहले बात कर लेते हैं कि वैकेंसी कहां पर निकली हुई है। तो वैकेंसी निकली हुई है headquarter Madras engineer group centre Bangalore employment. तो civilian establish office civil line requirement cell headquarter Bangalore में यहाँ पर निकली हुई है। यहाँ पर हम बात की जाए तो टोटल 72 वैकेंसी है और सिविलियंस की वैकेंसी है यहाँ पर। सबसे पहले बात करते हैं लोअर डिवीजन क्लर्क एलडीएस की। यहाँ पर जो है छः वैकेंसी है, जिसमें जनरल में चार, ओबीसी में दो, टोटल छः वैकेंसी है। यहाँ पर आपकी बारहवीं पास होनी चाहिए और आपको टाइपिंग आनी चाहिए 35 words per minutes and 30 word Hindi and computer per minutes. इसके अलावा हम बात करते हैं स्टेनोग्राफी की, तो यहाँ पर जो है दस वैकेंसी है, जिसमें जनरल में चार और ओबीसी में चार, एसटी एससी में एक, एसटी में एक। तो यहाँ पर जो उन्होंने मांग रखी है वो है ट्वेल्थ पास मांग रखी है, minimum experience, similar work, knowledge of computer ये आपकी होनी चाहिए और सर्टिफिकेट कोर्स भी आपका इसमें चाहिए स्टोर कीपर मैनेजमेंट का। इसके बाद हम बात करते हैं सिविल एंड ट्रेड इंस्ट्रक्शन की यहाँ पर, जिसमें regiment supervisor, OSM operator, driver, paint driver, motor transport, artisan construct, painter, तो यहाँ पर जो है फिल्टर और आर्ट्स वर्ड वर्क, इनमें जो क्वालिफिकेशन है वो सबकी एक चलेगी, दसवीं क्लास चलेगी। इसके अलावा इनमें जो उन्होंने सर्टिफिकेट है वो उनके सर्टिफिकेट चलेंगे। जो कि ड्राइवर है तो उनका लाइसेंस होना चाहिए और बाकी मोटर ट्रांसपोर्ट या आर्टिसन है उनके भी अलग अलग सर्टिफिकेट मांग रखे हैं, मैकेनिकल ट्रैक्टर, पेंटर्स, फिल्टर, तो ये काफ़ी सारे इन्होंने जो है मांग रखे हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कुक की, तो यहाँ पर चार वैकेंसी है, जिसमें दसवीं पास बच्चा होना चाहिए, उसके बाद उसको नॉलेज होनी चाहिए कुकिंग की और ट्रेड में। इसके बाद हम आ, लेस कार की बात करते हैं, यहाँ पर दस वैकेंसी है, इसमें भी जो है दसवीं जो है मांग रखी है। और तो मैं मेरा कहने का मकसद यही है कि ये सारी भर्ती स्पोर्ट कोटे से भी है और बिना स्पोर्ट्स कोटे भी है, रिलेशन जो है भर्ती है ये, और इसमें आपको कोटा मिलेगा स्पोर्ट्स कोटा। तो मैं यही कहता हूँ कि आप लोगों को जो है खेलते रहना चाहिए। और मेरा आप लोगों से निवेदन है कि वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखा करें, इसमें आपको पूरी नॉलेज मिलती है कि आप कैसे स्पोर्ट्स में अपना भविष्य बना सकते हो। तो जैसे हमने पिछली वीडियो में बताया और अब नई वीडियो में हम आपको बता रहे हैं, तो जैसे मैं आप बता रहा हूँ आप लोगों को अगर आपकी एज ज़्यादा हो गई है तो उसके बाद भी आप सिविलियन जो है स्पोर्ट्स कोटे में भर्ती मार सकते हो, जिसमें जाकर जो है आप अपना करियर बना सकते हो। तो काफ़ी सारी यहाँ पर वैकेंसी है, अभी और भी वैकेंसी है। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि कितनी एज इसमें मांग रखी है और कैसे आपको फॉर्म भर कर भेजना है और किस जगह पर भेजना है, ये भी हम बताएंगे, और कौन-कौन से सर्टिफिकेट इसमें चलेंगे और क्या-क्या इसमें भरना पड़ेगा। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, कंप्लीटली वीडियो को देखना, क्योंकि आपकी नॉलेज में ये चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने आपको बताया है कि जो छोटे वाली जो नौकरी है जो है दसवीं क्लास वाली, जैसे आ, मैंने बोला है mechanical tractor, mechanical motor vehicle, building construction, painter, fitter, इनमें जो है आपका सर्टिफिकेट इनका होना चाहिए और दसवीं आपकी क्लास होनी चाहिए। तो आईटीआई अगर आपने कर रखी हो या इसके अलावा और भी कोई चीज़ें कर रखी हैं तो वो आपके जो है काम की चीज़ें हैं, आप जब भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। एक्सपीरियंस आपका अगर है उस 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 फील्ड में तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छी बात है। तो चलिए आगे चलते हैं, जैसे हम आगे हैं अब यहाँ पर बात कर रहे हैं सिविल मैसेंजर, जो कि 11 पोस्ट है यहाँ पर, जो कि क्वालिफिकेशन इन्होंने मांग रखी है मेट्रिकुलेशन पास और रीऑर्गेनाइज बोर्ड। इसके बाद जो है conveyance duty watchman garden civil engineer, one year experience in the civil watchman garden messenger. तो सैलरी भी काफ़ी अच्छी है इनकी ग्रुप सी की। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर वॉचमैन, गार्डनर, सेफवाल, तो काफ़ी सारी हैं, वॉचमैन, बार्बर, तो इनमें भी जो है इनमें जो है दसवीं मांग रखी है। तो टोटल यहाँ पर हम बात करते हैं लास्ट में कि यहाँ पर जो है बहत्तर वैकेंसियाँ हैं, जो कि आपके भविष्य के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। इसमें हम बात करते हैं S C, S T, O B C, backward और स्पोर्ट पर्सन, फिजिकल हैंडीकैप, तो सबके लिए जो है इसमें छूट दे रखी है। तो आपका Sports Quota भी है, S C, S T, O B C and the sports quota. तो हम बात करते हैं यहाँ पर क्या होता है कि आपको जो फॉर्म भरना है वो किस वेबसाइट से भरना है, तो वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा Indian army website H H P dot Indian army dot nic dot in पर डाउनलोड कर सकते हैं आप, और यहाँ पर जो है इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं इस फॉर्म के, जो हम आपको जो है नीचे लिंक भी दे देंगे, तो आप वहाँ से जो है फॉर्म जो है डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपके पास फॉर्म डाउनलोड नहीं हुआ है तो आपको हमारे टेलीग्राम पर भी जो है ये फॉर्म आपको मिल जाएगा। तो इस चीज़ के आप बिल्कुल निश्चित रहिए। और ये जो भर्ती आती हैं आप लोगों के लिए आती हैं, जिससे हमारा काम होता है कि आपके पास तक पहुंचाना ये नॉलेज की जो चीज़ें होती हैं। तो मेरा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि इन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को बिल्कुल भी सब्सक्राइब मत करना, क्योंकि बहुत कम लोग जो है वीडियो देख रहे हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो अभी आगे चलते हैं कैसे आप लोग को अप्लाई करना है, क्या आपकी एज ग्रुप रहेंगी और कौन-कौन से गेम और कौन-कौन से इसमें सर्टिफिकेट जो है चलेंगे। तो बात करते हैं फॉर the L D S only. तो यहाँ पर L D S will be under the taking test, computer skill test होगा आपका।
इसके बाद और जो है, जैसे आपको बात कर लेते हैं स्पोर्ट पर्सन की, तो यहाँ पर स्पोर्ट पर्सन का जो आपका होगा वो ट्रायल होगा, अचीवमेंट देखे जाएंगे आपके, मेडल सर्टिफिकेट ये आपका होगा यहाँ पर। इसके बाद सिलेक्टेड कैंडिडेट जो है पेयर है, इसमें पेयर भर रखे हैं। आपकी जो एज लिमिट रहेगी वो 18 से 25 साल रहेगी, जो कि आपकी 21 नवंबर से जो है काउंट होगी, 21 नवंबर से 7 नवंबर के जो है काउंट होगी। एस सी एस टी में 5 ईयर का रिलैक्सेशन मिलेगा, ओ बी सी में 3 का और पी एस में 10 ईयर का, और डिपार्टमेंट कैंडिडेट में 5 या 3 ईयर का, जो कि 43 साल तक और 40 साल तक। इसके बाद OBC matriculation sport person maximum 5 year आपको इसमें मिलेगा एस सी एस टी में और ओबीसी में। इसके बाद OBC candidate should have non crime labour certificate. अगर आपने कोई क्राइम कर रखा हो या नहीं कर रखा है तो उसका आपको सर्टिफिकेट ज़रूर लेना है। अगर आपने कर रखा है तो वो भी, वो नहीं इसमें चलेगा, अगर नहीं कर रखा है तो वो आपको थाने से लिखवाना पड़ेगा और जब भी आप जो है इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद एडमिट कार्ड जो आपका होगा वो आपको written test and skill test not be permitted appear this test, आपको एडमिट कार्ड मिलेगा तभी आप जो है इस भर्ती में जो है आ सकते हैं। और मेरा कहने का मतलब यही है कि ये चीज़ें मैंने आपको बता दी है, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, मैंने इसलिए शॉर्ट में इंपॉर्टेंट बात बताई। तो स्पोर्ट पर्सन वाले इसमें जो है फॉर्म भर सकते हैं। अब इसमें जो नई इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कौन कौन से आपके सर्टिफिकेट यहाँ पर वैलिड होंगे और कौन कौन से आपके सर्टिफिकेट चलेंगे, तो शॉर्ट में ही बताऊँगा क्योंकि लंबी वीडियो हो जाती है, फिर आप भी लोग जो है परेशान होते हैं, तो इसलिए ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाता मैं, आ, कोशिश करता हूँ। और दूसरी बात, आपको फॉर्म मिल जाएगा तो फॉर्म ले, ये देखिए। अब बात करते हैं स्पोर्ट पर्सन की, तो यहाँ पर स्पोर्ट पर्सन जिन्होंने स्टेट कंट्री नेशनल खेला हुआ है या आपने represent inter state tournament conduct by inter school sport is list. इसके अलावा आपने अगर नेशनल खेला हुआ या ऑल इंडियन स्कूल गेम्स आपने खेले हुए तब भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद आपने फिजिकल एफिशिएंसी अवार्ड अगर जीत रखा है तब भी आप भर सकते हो या पार्टिसिपेट कर रखा है आपने। इसके अलावा आप जो है इसमें मैक्सिमम 5 ईयर का आपको एस सी एस टी में रिलैक्सेशन मिलेगा और फर्स्ट आपको इसमें अपॉर्चुनिटी जो दी जाएगी वो इंटरनेशनल खिलाड़ी को दी जाएगी। उसके बाद आपने अगर स्टेट सीनियर नेशनल में ऑर्गेनाइज द थर्ड मेडल अगर आपने जीत रखा है तो उनको दिया जाएगा रेफरेंस। उसके बाद यूनिवर्सिटी वाले को अगर उन्होंने थर्ड पोजीशन ला रखी है। इसके बाद जितने भी आपके अगर मेडल आते हैं तो सबसे पहले उनको रेफरेंस दी जाती है। Next preference last state union territories term category should note medals and the same order reference. तो सबसे पहले हमने आपको बता दिया है कि पहले मौका उन्हें दिया जाता है जिनके पास मेडल होता है, उसके बाद अगर आप पे मेडल नहीं है तो आप नेशनल खेले हुए तो आपको फिर उसके बाद मौका दिया जाएगा। उसके बाद ये सारे इंडेक्स वाले फॉर्म हैं, ये आपको फिल करने हैं। अगर आपने गेम्स स्पोर्ट खेला हुआ है, जैसे नेशनल इंटरनेशनल खेला हुआ है, तो आपको नौ नंबर फॉर्म भरना है। अगर इसके हिसाब से अलग अलग दे रखे हैं तो मेरा आप लोगों से एक निवेदन है कि उसी तरह से फॉर्म को भरें, गलती बिल्कुल भी मत करें। और दूसरी बात, आप लोगों से निवेदन है कि स्पोर्ट पर्सन की जो भर्ती आई है ये आप ज़्यादा से ज़्यादा भरें और अपना करियर बनाएं। जो बच्चे सोचते हैं कि इक्कीस साल के बाद हम आर्मी में अपना करियर नहीं बना सकते, बिल्कुल बना सकते हैं। सिविलाइजेशन में भी स्पोर्ट्स कोटे की भर्ती निकलती है। दोस्तों, मेरा आप लोगों से निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।